जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम बात करने वाले हैं DeepFake technology के विषय में। अगर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं तो हाल फिलहाल के दिनों में आपको ये जो DeepFake technology है इसका ज़रूर आपको नाम सुनने मिला होगा, इसके कई किस्से आपने सुने होंगे। लेकिन आज के इस video में हम एक बहुत ही बेसिक नॉलेज में आपको देने वाला हूं, जिसमें हम ये समझेंगे कि आखिर ये जो DeepFake technology है ये क्या होती है, इसका मतलब क्या होता है, DeepFake technology में कैसे काम होता है और DeepFake technology हमारे लिए क्यों खतरनाक है और इससे हम अपना बचाव कैसे कर सकते हैं, ये जानकारियां आज के इस video के माध्यम से आपको मिलने वाली हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर ये जो DeepFake technology है ये होती क्या है। दोस्तों जैसा कि इसके नाम से जाहिर होता है DeepFake यानी कि बहुत ही ज़्यादा अंदर तक जाकर किसी चीज़ को फेक तरीके से बनाया जाए। और इसको हम थोड़ा टेक्निकल वे में समझें तो आप इसको ऐसे समझिए कि ये जो DeepFake है इसमें डीप लर्निंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। डीप लर्निंग एआई यानी artificial intelligence का ही एक हिस्सा है जिसमें मशीन लर्निंग जैसी टेक्नोलॉजीज का यूज होता है। इसमें होता ये है कि कोई भी फोटो, कोई भी वीडियो, कोई भी साउंड, अगर उनको उसका एक डुप्लीकेट बनाना है और उस डुप्लीकेट से वो जैसा चाहे मूवमेंट करा सकते हैं, जैसी चाहे उसके एक्सप्रेशंस आपको दिखा सकते हैं, जैसा चाहे उसकी साउंड आपको सुना सकते हैं। जैसे ये मेरा वीडियो चल रहा है डिस्प्ले पर, अगर DeepFake technology का इस्तेमाल किया जाए तो इस video में मैं आपको दिखाई दूंगा, मेरी आवाज़ आपको सेम टू सेम वैसी सुनाई देगी, लेकिन जो मेरे शब्द होंगे वो मेरे द्वारा नहीं बोले गए होंगे। वो जो भी वो चाहता है, जो इस काम को करते हैं, वो चाहते हैं कि मैं कोई लाइन बोलूं तो वो उस टेक्नोलॉजी की हेल्प से मेरे मुंह से, मेरे लिप्स से उस लाइन को बुलवा सकते हैं और आपको ऐसा ही लगेगा जैसे वो लाइन मैंने बोली है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। दूसरा, मान लीजिए कोई इमेज है, कोई फोटो है, अगर वो मेरी फोटो मैंने कहीं पर क्लिक की है, लेकिन वो जो मेरी फोटो है उसमें किसी और व्यक्ति को ऐड कर दिया जाए, या फिर मैं जो काम कर रहा हूं उसमें कुछ बदलाव कर दिया जाए, या फिर मैंने जहां लोकेशन पर हूं उस लोकेशन को ही चेंज कर दिया जाए, तो इस तरीके से एक हाई एंड एडिटिंग की जाती है इस DeepFake के अंदर। और वो जो एडिटिंग है वो इस लेवल की होती है कि उस इंसान के एक्सप्रेशन से लेके साउंड से लेके हर चीज़ मैच करती है और उसको एक तरीके से पता लगाना कि ये ओरिजिनल वीडियो है या DeepFake के द्वारा बनाई गई है, ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आप कह सकते हैं कि ये जो टेक्नोलॉजी है ये कुछ इस तरीके से काम करती है कि आपकी डुप्लीकेट इमेज, डुप्लीकेट साउंड या डुप्लीकेट वीडियोस को ऐसे क्रिएट कर सकती है जैसे उसने आपने उस वीडियो को बनाया है।
दोस्तों, आज के समय में भारत के अंदर ही नहीं पूरी दुनिया के अंदर जो सेलिब्रिटीज़ हैं, जो बड़े-बड़े नेता हैं, उनकी DeepFake वीडियोस वायरल हैं, उनके साउंड वाले वीडियोस वायरल हैं। जहां पर बात करें बराक ओबामा की, एलोन मस्क की, इसके अलावा बात करें भारत के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी की, इन सभी के DeepFake वीडियोस जिनमें इनकी साउंड को एडिट किया गया है, जिनमें कई बार इनके एक्सप्रेशंस को एडिट किया गया है, ऐसे वीडियोस इंटरनेट पर अवेलेबल हैं। अब ये तो हमने समझ लिया कि आखिर ये DeepFake वीडियो क्या होती हैं या DeepFake technology क्या है, लेकिन इसका बचाव क्या है। दोस्तों, अभी के समय में इसको लेकर कोई कानून किसी देश ने नहीं बनाए हैं, हालांकि उसकी तैयारी चल रही है। सरकारें चाहती हैं कुछ ऐसे टूल्स बने जिसके जरिए ये वेरीफाई किया जा सके कि वो जो वीडियो है वो कहीं DeepFake के जरिए बनाई नहीं गई है। तो ऐसे टूल्स पर अभी काम किया जा रहा है, लेकिन अभी कह सकते हैं कि इस समय कोई भी ऐसा टूल मौजूद नहीं है। दूसरा, यहाँ पर इससे बचाव का जो सबसे अच्छा तरीका लगता है कि आप जो वीडियोस अपलोड करते हैं, जो आप फोटोज़ अपलोड करते हैं सोशल मीडिया पर, उसको आप लिमिटेड रखिए, क्योंकि आज के समय में ये जितना भी कंटेंट है DeepFake का, इसका जो सोर्स है, यानी कि इसके लिए जो फोटोज़ ली जाती हैं, इसके लिए जो वीडियोज़ ली जाती हैं, जो साउंड ली जाती है, वो इन्हीं प्लेटफॉर्म से लिया जाता है। मान लीजिए मोदी जी का कोई फेक वीडियो बनाना है तो उनके बहुत सारे लाखों पिक्चर्स हैं जो गूगल पर पड़े हुए हैं, उनकी ऑडियो पड़ी हुई है, उनकी वीडियोस पड़ी हुई हैं। तो ऐसे में ये तो पॉपुलर हैं तो इनके वीडियोस तो आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन जब बात आती है एक इंडिविजुअल की जिसकी कोई पहचान नहीं है, वो भी अपने बहुत सारे फ़ोटोज़ को डालकर रखते हैं। तो आप कोशिश करिए कि आपका जो कंटेंट है, आपका जो खास तौर पर जो ऐसी वीडियोज़ या फ़ोटोज़ हैं जहां पर आपका फेस दिखाई देता है, वो कम से कम सोशल मीडिया पर हो, इंटरनेट पर हो। यही इसका अभी के लिए उपाय है। मैं उम्मीद करता हूं आपको क्लियर हो गया होगा कि आखिर ये DeepFake technology क्या है। और ऐसी जानकारी भरे वीडियोज़ को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।